नमस्कार फ्रेंड, स्वागत है हमारा चैनल में। आज की वीडियो है ऐसे एक हम कंपोस्ट के बारे में बता रहे हैं जो हम कब किचन से निकलने वाला मटर होता है। मटर को खा के जब हम छिलका को फेंक देते हैं तो उसको नहीं फेंकिएगा और उसको सुखा के जो हम गार्डन में कैसे यूज़ करते हैं वही वीडियो शेयर कर रहे हैं। हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट करके बताइएगा। चैनल में नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए मटर के छिलके को कैसे यूज़ करते हैं वही वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए हम जो मटर का छिलका को ना उसका दाना निकाल के ये अब इसको फेंकते नहीं है या कंपोस्ट बिन में डाल देते हैं। तो हम इसको ना आज हम अच्छा से बारीक बारीक काट लिए हैं और काट के ना इसको सुखा लेंगे फ्रेंड्स। सुखा लेने से क्या वो सब जो रहता है फंगस अगर लगने का वो नहीं लगता है फ्रेंड्स। ये देखिए अच्छा से सुखा के ना एक सुखा लेंगे अच्छा से। अभी थोड़ा सा टाइम में सूख रहा है विंटर में, कभी धूप कभी छाँव बदली छा जा रही है तो वो थोड़ा टाइम में सूखेगा ये, भले ही वो वो में सूखता है लेकिन बहुत फ़ायदेमंद रहता है प्लांट के मीडिया, सॉइल मीडिया में भी डालोगे तो वेल ड्रेन होता है। और भर मटर का छिलका भी ना पोषक तत्व से भरपूर रहता है, फाइबर, पोटासियम, नाइट्रोजन सभी का काम करता है, प्लांट को हेल्दी बनाता है फ्रेंड्स। और इसका जो बाद में कंपोस्ट बनता है ना तो बहुत मीडिया को भी वेल ड्रेन बनाता है। और थोड़ी देर में डिकम्पोस्ट होके ना प्लांट को वो बाहर से हम महंगा महंगा कंपोस्ट खरीदते हैं, उससे तो बेस्ट रहता है अपना घर का। तो ये देखिए एक हफ्ता बाद सूख गया है, तो इसको आप मिक्सर में हम पीस लेंगे फ्रेंड्स, अच्छा से दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए पीस लिए हैं। तो हाँ इसको ना हम और कभी नहीं भी सूखा रहता है एक बार और सुखा सकते हैं। और इसमें फंगिसाइड फंगिसाइड पाउडर भी मिला देंगे फ्रेंड्स। तो हम इसमें ना ये देखिए अब यूज़ करने वाले हैं एक वो हिबिस्कस का प्लांट को रिपोर्टिंग करेंगे आज। तो उसी में कैसे मिलाते हैं, आप डायरेक्ट मिला सकते हैं, लेकिन हम ना ये सब अलग से ये सॉइल मीडिया को ये मिट्टी ले लिए हैं, सैंड और राख और कुछ किचन वेस्ट कंपोस्ट सब मिला के पहले से ऑलरेडी तैयार रखता है। राइस भी ना प्लांट के लिए बहुत फ़ायदा रहता है फ्रेंड्स, ये वो वो में पहुंचाता है और वेल ड्रेन बनाता है सॉइल। बर्मी कंपोस्ट भी ले लिए हैं दो मुट्ठी, अब गोबर कंपोस्ट भी ले सकते हैं। हमारी गोबर कंपोस्ट हमारा डिकम्पोस्ट वाला नहीं था तो नीचे में चले रिपोर्टिंग बजरी अजरी डाल दिए हैं, एक नीचे टिकड़ी लगा के होल को पैक करने के लिए, और ऊपर से पेपर भी डाल देते हैं फ्रेंड्स। पेपर भी तो प्लांट से बना रहता है ना, वो गेहूं के घास और जो धान के घास रहता है ना उसी से तो बनता है, तो उसमें भी ना कार्बनाइज का काम करता है। और ये राइस सॉरी ये कोको चिप्स भी ले लेते हैं। तो नीचे ना पानी को बहाता है और कंपोस्ट को ना वहीं पे रोक के रखता है फ्रेंड्स तो फ़ायदेमंद रहता है फ्रेंड। और इसके ऊपर में डाल देंगे मटर के छिलका को अच्छा से। तो और ये हम, ये फूल का ना पूजा हुआ फूल के माला है, उसको भी सुखा के डाल दिए हैं। डायरेक्ट डालने से कीड़ा भी हो जाता है और प्लांट के लिए नुकसानदायक रहता है। तो इसको ना ऊपर से ये नाप लेंगे फ्रेंड्स, आधा दूर में जहाँ तक उसका ना जड़ पहुँचे रहता है। तो फिर उसके ऊपर में ये देखिए ये बीच में है तो ऊपर में मिट्टी डाल देंगे, क्योंकि मिट्टी ऐसे तत्व रहता है कि ना ये जो हम मटेरियल डाले रहते हैं डीकम्पोस्टन में बहुत मदद करता है। मिट्टी में ना केचुआ अगर भी रहते हैं तो इसमें ऊपर में फिर जहाँ पे जड़ पहुँचेगा मिट्टी होना चाहिए, और डिकम्पोस्ट किया होगा जो कंपोस्ट है हमारा उसमें डाल देंगे। और नीचे का ना जब हम इसको बड़ा प्लांट नीचे नीचे जड़ पहुँचेगा ना तब ये सब मटर का छिलका वगैरह सब डिकम्पोस्ट होके ना पूरा कंपोस्ट बन जाए रहता है फ्रेंड्स। और तब ऊपर थोड़ा सा हम ना अपन अकॉर्डिंग अनुसार थोड़ा जड़ को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे, अच्छा से चिकनी मिट्टी है तो थोड़ा सा इधर उधर हिला देंगे फ्रेंड्स। ये चिकनी मिट्टी हमारे तरफ ना हमारे एनवायरनमेंट में नुकसान पहुंचाता है। ये निकाल देंगे और वो अपना बैठा देंगे बीच में। और जो ये किचन सॉरी ये बर्मी कंपोस्ट सबको ना बीच में डालते हैं जड़ के पास, तो बहुत ही तुरंत पहुंचाता है जड़, पूरा ब्रांचेस को खाना पहुंचाता है। ये सब बीच में डाल देते हैं। नीचे पूरा सॉइल में मिला मिला देने से ना वो नीचे वाला पोर्शन में उनको पहुंच नहीं पाता, वेस्ट बस होता है फ्रेंड्स। बीच में मिलाना पड़ता है, ऊपर में फिर मिट्टी डाल देंगे, क्योंकि ऊपर में मिलाएंगे कंपोस्ट ना तो ऊपर जब भी वाटरिंग करते हैं तो नीचे कंपोस्ट ना बह जाता है, तो इसी बीच में डालते हैं। ऊपर में हम सब पूरा जो ये सॉइल मीडिया है ऊपर अच्छा से दबा के डाल देंगे, इसमें हवा पहुंच जाएगा, अच्छा से दबा देंगे मिट्टी को। और थोड़ा सा दो इंच छोड़े रहेंगे, जब पानी डालेंगे तो हमको स्पेस मिल सके फ्रेंड्स। तो आप भी यूज़ करके देखिएगा ना, है ना बेस्ट आइडिया फ्रेंड्स ये मटर के छिलका का भी। तो किसी भी आप वेस्ट का नॉइस ही सुखा के आप डाल सकते हैं बड़ा बड़ा गमला को फील करने के लिए, तो ये बेस्ट रहता है फ्रेंड्स। तो एक आप दूसरे पार्ट में हम कोलियस को रिपोर्टिंग कर देंगे। ऐसे सब ले लिए हैं, नीचे में हम पेपर वेपर भी डाल देते हैं ये कोको चिप्स को भी, और ये सब अब इसी में भी ना हम डाल देंगे बीच में मटर के छिलका अगर को, तो ये भी ना वो। और इसमें हम दो डाल दिए हैं कोलियस का, ये ऊपर में मिट्टी मिला के फिर तो इसमें भी थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट अगर का डाल देंगे फ्रेंड्स। ये राइस ऑलरेडी मिला हुआ है इसमें, और ये इसके लिए तो ना वो इंडोर प्लांट के लिए वो वेल ड्रेन सॉइल होना चाहिए, बढ़िया। तो ये दोनों को रिपोर्टिंग कर ली है फ्रेंड्स। तो आप भी बनाकर सुखा कर देखिएगा फ्रेंड्स, क्यों बाहर से महँगा महँगा खाद खरीदने के बजाय घर में तैयार करके डालें तो प्लांट के लिए बेस्ट रहता है। फिर इसमें फंगिसाइड मिला हुआ पानी डाल देंगे फ्रेंड्स। कम बजट में भी करना चाहता है और हमको अपना सब पोषक तत्व भरपूर घर में मिलता है फ्रेंड्स। तो देखिएगा बढ़िया, जब तक वो ज़्यादा भी मत डालिए, नीचे बह जाता है फिर फंगिसाइड मिला हुआ पानी जो रहता है। तो आप भी बना के ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स। हमारे एक फ्रेंड बोल रहे थे हमारे पास राइस साल्ट महंगा मिलता है, तो इसको ना आप मिला के देखिएगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।